अस्सलाम अलेकुम पेरे दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग ये देखेंगे कि हम टाइम वेस्ट करना कैसे बन करें मैं आपको इसलामिक टिप्स देने वाला हूँ जिससे की आप टाइम वेस्ट करने के बारे में कभी भी नहीं सोचेंगे दिखें बात ऐसी है कि हमें समय की एहमियत पता नहीं है और अगर आप अपनी समय की वैल्यू समझ लेंगे और जिस तरीके से सहाबा लोग अपनी समय की वैल्यू करते थे उसी हिसाब से काम करोगे तो आखिरत की काम्याबी तो मिलेगी ही साथ यसाथ दुनिया की बुलंदी पर भी पहुँच जाएंगे इसका best example है सहाबा की live जिसने अपनी समय की वैडियो की एंड दुनिया और आखिरत की काम्याबी को हासिल किया और अगर आप भी दुनों जहां की काम्याबी चाहते हैं तो आपको भी सहाबा की lifestyle को follow करना पड़ेगा time की importance कितनी है ये आपको कुराइन की आयत से पता चलेगा मैं जो चीज बताने वाला हूँ इसको आप नियत करिए comment box में इंशालला लिखिए ताकि शैतान आपको misguide ना कर पाए और इंशालला की बरकत से आपके दिल में इसलाम की एहमियत बैट जाए और समय की importance को आप समझ पाएं और दोनों जहां की success को अचीव कर पाएं देखे सूरा मुमिनून सूरा नमबर 23 आयत नमबर 99 और 100 में अल्ला तला फर्माता है कि जब तुम में से किसी एक के मौत का वक्त करीब आता है तो वो कहता है कि ए अल्ला मुझे थोड़ा सा वक्त और महलत दी जाए ताकि वोपस दुनिया में जाओ और जो ने की छोड़ाया था अच्छे काम छोड़ाया था वो काम कराओ तो मरने वाला भी किस चीज की गुजारिश करने वाला है थोड़े से वक्त की तो जवाब आएगा अल्ला ताला की तरफ से हरगिस नहीं ये मौका तुमें नहीं दिया जाने वाला है तो क्यों ना हम जो हमारा समय अभी एवलेबल है उसका पूरी तरीके से यूटिलाइस किया जाए हम लोग बस चीजों को प्रोकस्टिनेट करते रहते हैं कि आज नहीं कल से पढ़ूँगा या नेक्स्ट मंडे से पढ़ूँगा या फिर नेक्स्ट मन से शुरू करूँगा या फिर नेक्स सेमिस्टर से करूँगा ये वाला सेमिस्टर अच्छा नहीं गया ये जुम्मा से नमाज नहीं पढ़ना है, देखना अगले जुम्मा से तो मैं पका नमाज पढ़ना शुरू करूंगा, बस ये प्रोकस्टिनेशन की चेन, काम को टालने की चेन चलती रहती है, और हम हमारे नफस को काबो में नहीं रख पाते हैं, और बस टाइम बर बाद करत लगते हैं, काश हम ये चीज पहले ही कर लेते, अगर हम सहाबा के लाइफ को देखें हैं, तो रात रात भर वो लोग नमाजे पढ़ा करते थे, पुरान की तिलावत किया करते थे, और आज हम लोग लड़कियों से बात करने में, रील्स देखने में, टीवी देखने में, और कुछ-कुछ तो पौरन देखने की भी गंदी आदत लग जाती है, तनहाई में हम रात में क्या क्या करते हैं, आप खुछ से पूछिए, ये आप से बहतर कोई नहीं जानता, हमें बदलना होगा ये आदत को, ताकि आप अपनी लाइफ बेटर बना पाएं, और एक काम् अबी को भी आप हासिल कर पाएं, देखे बच कुछ समय की ही महनत करनी हैं आपको, अगर दो तिन साल आपने फ्यूचर को बहतर बनाने के लिए महनत करोगे ना, पूरे फोकस के सान, तो इंशालला आपका फ्यूचर बहुत अच्छा होगा, आपको अपने जिन्दगी का एक बड़ा मकसद, एक गोल बनाना चाहिए, और उसको हासिल करने के लिए जितनी महनत करना पड़े कीजिए, मैंने भी 6 साल पहले ये चीज जो मैं आज कर रहा हूँ, उसकी प्लैनिंग की थी, तभी मैं अपने आपको बहतर बनाने की कोशिश की, और तभी आप आज मेरी बात सुन रहे हैं, और मैंने सक्सेस अचीव की है, तभी आप मेरी बातों से मोटिवेट एंड इंफ्लूएंस हो रहे हैं, मैं कोई भी काम करता हूँ, उसमें 5 एर का प्लैन करता हूँ, मैं 2027 तक क्या करने वाला हूँ, उसका भी प्लैन मेरे पास रेडी है, और मैं डेली 14 तू 15 अवर्स उस चीज़ को हासिल करने के लिए मेहनत करता हूँ, इतना मेहनत मैं अगर जेई की प्रिपरेशन करता 12 में, जब मैं था तो AIR 100 या AIR 10 तक भी ला सकता था, एंड IIT बॉंबे में Computer Science Engineering की सीड भी मिल जाती, या फिर NEET की प्रिपरेशन करता, या UPSC की तयार तो मुझे उसमें भी जरूर सक्सेस मिलता, बट मेरी जिन्दगी का मकसद क्लियर है, वो एक Engineer, Doctor, IAS बन कर हासिल नहीं हो सकता, मुझे वो चीज़ को पाने के लिए Red Race का पार्ट से हट कर कुछ और करना था, जो कि मैं कर रहा हूँ, and Alhamdulillah I am doing well in my life, ठीक आपको भी आपकी जिन्दगी का एक Vision बनाना चाहिए, जिसके लिए आप मेहनत कर रहे हैं, अगर आपको ये नहीं पता कि आपका Interest, आपका Passion किस चीज में हैं, तो आप मेरा ये वीडियो, How to Find Your Passion वाला देखिएगा, लिंक आपको I Button में and Description में मिल जाएगा, तो अगर आपको अपना Time बरब करना बन करना है, तो आपको जिन्दगी का एक Purpose बनाना चाहिए, और आप उस Purpose को Fulfill करने के लिए, एक Successful Person बनने के लिए, और दुनिया और आखिरत की कामियाभी हासिल करने के लिए, आपको काफी सारी मेहनत करनी पड़ेगी, ये जिन्दगी बहुत छोटी है, और समय पानी की तरह निकलते चला जा रहा है, हमें अपने समय की वैल्यू करनी ही होगी, आपको अपने अंदर डिसिप्लीन पैदा करना होगा, और डिसिप्लीन पैदा आप नमाजों की पाबंदी करके कर सकते हैं, अब 40 डेस तक नमाजों को तक्बीर उला के साथ पढ़िए, त तो फिर देखना कैसा डिसिप्लीन आपके अंदर पैदा हो जाता है, आखिरत की काम्याबी तो मिलेगी ही, बट उसके पहले दुनिया की काम्याबी भी मिल जाएगी, और आप एक ऐसी बुलिंदी पर पहुंच जाओगे न, कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा, प्लिस ए पेपर लिजिए, और उसमें लिखिए कि आपने ये ये चीज़ की है, अच्छी, जिससे की आपको फायदा हुआ है, आज तक की जो आपके अचिवमेंट है, उसको लिखिए, और आगे क्या क्या करना है, जिन्दगी में उसको लिखिए, अगर आप अभी लिक नहीं रहे ह हैं, और बस वीडियो पर वीडियो देखे जा रहे हैं, तो इससे कुछ भी नहीं होने वाला, मेरी ये वीडियो देखेंगे, उसके बाद फिर दस मिनट बाद दूसरे की वीडियो देखने लग जाओगे, और बस ये टाइम बरबाद करने की चेंज चलती जाएगी, तो प आपने प्रायोरिटी के हिसाब से उस आइडिया पर एक एक करके वर्ग करना शुरू करना, जिसे की आपको सक्सेस हासिल हो पाएं, आई होप की आज की वीडियो ने आपकी लाइफ में बहुत सारी वैलियो जैड की होगी, तो प्लीस ये फॉर्मूला याद रखिए कि जि आपो पा लिया, तो बस आपने सक्सेस को अचीव कर लिया, एंड यहीं पर मैं अपनी बात को खतम करता हूँ, अल्ला से दुआ है कि आपको दुनिया और आखिरत की काम्याभी अता करें, और हम में से जो भी लोग परिशान हाल है, उनकी परिशानी को दूर करें, और हम अंदाई है तो इस वीडियो को कम से कम, चार से पांच लोग जो आपके करीबी हैं, उनको शेयर करिए, ताकि वो भी अपनी लाइफ को ट्रेक पर ला पाएं, और दुनिया और आखिरत की काम्याभी हासिल कर पाएं, आपने मुझे इतना समय दिया, उसके लिए थाइंक्य मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में, तब तक के लिए, अल्ला हाफिज